दोस्तों, आज के वेबिनार में हम जानेंगे कि किस तरीके से जो हमारी ऐप है, keva Deals ऐप है, उसके साथ भी हम बिजनेस कैसे जनरेट कर सकते हैं। घर बैठे बैठे बिजनेस कैसे जनरेट किया जा सकता है, keva industries वो भी आपके लिए लेके आई है। बहुत ही आसानी से आज हम उसको समझने की कोशिश करेंगे, राइट। तो समय हमारे पास बिल्कुल लिमिटेड है। देखिए 30-35 मिनट का मीटिंग रहेगा, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है अपने साथ में एक सेपरेट मोबाइल साथ में रखिएगा, क्योंकि साथ में आज हम प्रैक्टिकल भी करके देखेंगे कि कैसे हम keva Deals ऐप को चला सकते हैं। आप अपने अपने मोबाइल पे keva डील ऐप को चलाना आज ही सीख लेंगे, बिल्कुल प्रैक्टिकली हम करेंगे। और यही चीज आपने अपनी टीम को भी सिखानी है। इस काम को मल्टीप्लाई करना है, अपनी टीम को आपने ट्रेन करना है कि कैसे keva Deals ऐप अगर मैंने सीखी है तो मैंने कितने लोगों को सिखाई है। यही नेटवर्क मार्केटिंग है, यही चीज हमने आगे दूसरों को सिखानी है। तो आज हम इसमें ज्यादा समय नहीं लेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं हमारा जो आज का सेशन है बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले जानते हैं keva डील ऐप के बारे में कि एक्चुअली में keva डील ऐप है क्या, इसके बारे में आज हम थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं, राइट। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे keva Deals ऐप के बारे में कि keva प्लेटफॉर्म के माध्यम से ऑनलाइन शॉपिंग पोर्टल पर खरीदारी कैसे करें और रिवॉर्ड कैसे पा सकते हैं। देखिए, सिंपल सी चीज है, आप कुछ भी खरीदारी कर रहे हैं, कुछ भी, मैं keva की बात नहीं कर रहा हूं, ऑनलाइन कोई भी शॉपिंग कर रहे हैं, जूते मंगवा रहे हैं, चप्पल मंगवा रहे हैं, पंखा मंगवा रहे हैं, बैग मंगवा रहे हैं, कुछ भी, घड़ी मंगवा रहे हैं, कुछ भी अगर आप शॉपिंग कर रहे हैं तो उस शॉपिंग करने से भी अगर आपको बीपी मिलना शुरू हो जाए, यानी कि आपको पैसा आना शुरू हो जाए, तो क्या इससे कोई और बड़ी बात हो सकती है? कुछ खाने के लिए मंगवा रहे हैं या खाने के लिए आप मंगवा रहे हो, लेकिन उसके ऊपर भी keva आपको वहां पे पैसा दे रहा है, तो क्या इससे कोई और बड़ी चीज हो सकती है? दोस्तों, ये बहुत ही शानदार ऑफर है, क्योंकि keva ने अब हमारे लिए एक ऐसा सिस्टम यहाँ पे ला दिया है कि सब तरफ से हमें जो पैसा है वो आना शुरू हो सकता है। इसको ध्यान से देखेंगे और आपने ये जो यहाँ पे www.kivadeals.com जो है, ये आपने इसको याद कर लेना है, इसको रट लीजिए। अपने मोबाइल में गूगल क्रोम पे जाके आपने यहाँ पे ये टाइप करना है www.kivadeals.com। जो आपका दूसरा मोबाइल है उस पर टाइप करके रखिए, क्योंकि इस पीपीटी के खत्म होने के बाद और जो प्रोडक्ट है हमारा, जो आज लॉन्चिंग प्रोडक्ट है, उसको लॉन्च करने के बाद हम यहाँ पे एक प्रैक्टिकल करके देखेंगे और सभी इसको आसानी से सीख भी लेंगे, राइट। तो चलिए देखते हैं क्या है आज के सेशन में खास।
जैसे कि बात करते हैं कि जैसे अमेज़न हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, कोई भी ऐसा जो ऑनलाइन शॉपिंग पोर्टल जहाँ से आप शॉपिंग कर रहे हैं, आप कपड़े खरीद रहे हैं, जूते खरीद रहे हैं, घड़ी मंगवा रहे हैं, तो लेकिन आपने ये सारी चीजें keva Deals के जरिए अगर आप करते हैं, तो आप तो वैसे भी मंगवाने वाले हैं, लेकिन अगर आप keva Deals के जरिए ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, ये जितनी भी साइट्स हैं ये आपको सारी keva Deals के अंदर मिल जाएँगी। आपने वैसे अलग-अलग जैसे हम जो ऐप्स होती हैं वो डाउनलोड करके रखते हैं, कुछ नहीं करना है, सिर्फ एक ऐप को डाउनलोड कीजिए, keva Deals ऐप को, उसके जरिए उसके अंदर आपको ये सभी चीजें मिल जाएँगी। आपको खाने पीने का सामान मिल जाएगा, आपको दवाइयों का सामान मिल जाएगा, आपको बच्चों का सामान मिल जाएगा, आपको ऑनलाइन शॉपिंग का हेडफोन, मोबाइल, कुछ भी अगर खरीद रहे हैं keva Deals के जरिए खरीदे, क्योंकि वो तो आप वैसे भी खरीदने वाले हैं, वहाँ पे आपको ज्यादा कुछ नहीं मिलने वाला है, लेकिन यहाँ पे आपको वहाँ से बीपी भी मिलने वाले हैं और पीआई यानी कि परचेज इंसेंटिव भी आपको मिलने वाला है। तो हमें क्यों नहीं करना चाहिए? तो ये मेन पॉइंट है कि हमें वहाँ पे keva Deals ऐप अभी हम डाउनलोड करेंगे सभी। यहाँ पे गूगल क्रोम पे जाके आप इसको www.kivadeals.com आपने वहाँ पे जाके टाइप कर लेना है, राइट। इस वेबसाइट का उपयोग क्यों करें? जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि खरीदारी करते समय जब भी कोई ऑर्डर लगाते हैं तो आपको कुछ भी मंगवाते हैं तो आपको उसका बीपी और परचेज इंसेंटिव जो है वो आपको मिलता है, राइट। आपको भारी डिस्काउंट से खरीदारी करते हैं तब भी आप यहाँ पे keva Deals के जरिए कर सकते हैं। एक ही प्लेटफॉर्म पे, जैसे मैंने बताया, एक ऐप के अंदर सभी ऐप्स वहाँ पे आ रही हैं, तो हम उनसे अपना मोबाइल क्यों भर के रखें? अगर एक ऐप हमें सभी कुछ प्रोवाइड कर रही है, सभी चीजें प्रोवाइड कर रही है, तो हम वो क्यों करके रखें? और साथ में हर खरीदारी पे हमें कमाई भी हो रही है, एक से लेके पंद्रह परसेंट तक बीपी हमें मिल रहा है, सेल्फ परचेज इंसेंटिव हमें मिल रहा है, तो भाई क्यों नहीं करना चाहिए? यही चीज हमने अपनी टीम को सिखानी है। अब देखिए, आप आज यहाँ पे बैठे हैं, राइट, तो अगर मैं यहाँ पे बैठा हूँ तो मैंने कितने लोगों को सिखाया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने सीख के अपने तक रख लिया तो वहाँ पे सिर्फ वो मेरे को कमाई होगी, थोड़ी बहुत जो होगी, लेकिन अगर मैं अपनी टीम को भी सिखा देता हूँ, अब आप रोज तो खरीदारी नहीं करते होंगे, अगर आपने अपनी टीम में पचास लोगों को ये सिखा दिया, चलिए पचास लोग छोड़िए, जो भी आपके व्हाट्सएप के ग्रुप में है, अगर आपने उसमें भी इसको शेयर कर दिया, अब सब लोगों के पास कम से कम पाँच से लेकर दस व्हाट्सएप ग्रुप आसानी से होते हैं, ज्यादा भी होते हैं उससे, यानी कि हर किसी के पास आठ सौ हजार फोन नंबर सब किसी के पास होते हैं। आपको नहीं पता कौन सा पर्सन कब शॉपिंग करने वाला है, हमें नहीं मालूम है ना, हमें अपना पता है कि हम लोग कब शॉपिंग करेंगे, अब डेली तो हम शॉपिंग करने वाले हैं नहीं। तो अगर मैं सिर्फ इस ऐप को शेयर कर देता हूँ कि आप इससे शॉपिंग कीजिए, तो क्या कोई इसमें बहुत बुरी बात है? नहीं, हम तो एक चीज शेयर कर रहे हैं ना कि वो शेयर करने से भी अगर आपको वहाँ पे बीपी मिल रहा है, आपकी टीम को वहाँ पे बीपी मिल रहा है, तो इसमें क्या बुराई है?
लेकिन हमने वहाँ पे उसको चीज का ध्यान रखना है कि हमने कितने लोगों को ये चीज शेयर कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सीख के अपने तक नहीं रखना है, आगे सिखाना है। इसी चीज को नेटवर्क मार्केटिंग बोला जाता है। नेटवर्क मार्केटिंग की असली डेफिनेशन यही है कि जो काम मैंने किया वो काम मैंने अपनी टीम को सिखाया। क्या मैं ये काम कर पा रहा हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज अभी भी आप सभी से रिक्वेस्ट है, जैसे अभी 300 लोग हमारे साथ हैं, तो अगर हम तीन तीन और लोग अपने साथ जोड़ लेते हैं तो आपको बोनस आना शुरू हो जाएगा। किस किस चीज से? आपने सिर्फ शेयर किया, उनको बुलाया, उन्होंने सीखा और आगे उन्होंने बता दिया। घर बैठे बैठे आपने कुछ नहीं किया है, आपने सिर्फ ऐप को शेयर किया है, आपने शॉपिंग की है, जो आप वैसे भी करते हो, लेकिन उससे हमें कुछ ज्यादा वहां पे बेनिफिट मिलता नहीं है। थोड़ा बहुत जो डिस्काउंट वहां पे अगर ऐप पे चल रहा होगा तो वो आपको मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे keva आपको बीपी भी दे रहा है और पीआई भी दे रहा है, परचेज इंसेंटिव भी दे रहा है। तो हमें ये क्यों नहीं करना चाहिए? बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, और यही चीज हमने अपनी टीम को भी सिखानी है। मेरा बार बार आपसे यही रिक्वेस्ट है। अब ये काम किस प्रकार से करता है उसके बारे में देख लेते हैं। सिंपल सी चीज है, मान लीजिए आपने दो सौ रुपए का यहाँ पे जो रीपर्चेज किट है वो आपको खरीदना पड़ेगा। सिंपल सी चीज है, अगर आप इसके ऊपर काम करना चाहते हैं तो आपको दो हजार रुपए का जो keva रीपर्चेज किट है उसकी खरीदारी हमें करनी ही पड़ेगी। ये इंपॉर्टेंट है, राइट। अब जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे बिजनेस पॉइंट बताया गया है कि बिजनेस पॉइंट मिलता है अगर हम रीपर्चेज किट खरीदते हैं दो हजार रुपए की। अब यहाँ पे लास्ट टाइम पे कुछ क्वेश्चन आ रहे थे कि सर हमने पंद्रह सौ देके जो आईडी है वो ग्रीन करवाई हुई है या कुछ और दिया। देखिए पंद्रह सौ, सोलह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ कुछ भी देके आपने पहले कुछ भी अगर आपने ऐसा किया हुआ है तो वो वैलिड नहीं है। मेरी बात को समझिएगा, दो हजार रुपए का अगर आपने जो keva रीपर्चेज किट है जो चल रहा है, अगर आपने उसको परचेज किया हुआ है तभी आप इस ऐप को आगे रन कर सकते हैं, चला सकते हैं, इससे शॉपिंग कर सकते हैं। रीपर्चेज किट तो हमें खरीदना ही है, राइट। तो उसमें आप अपनी पसंदीदा किट जो है वो भी खरीद सकते हैं। अभी जैसे हमने एक जो एग्रो रीपर्चेज किट लॉन्च किया है, राइट, इस महीने चार पांच और किट्स हमारी लॉन्च होने वाली हैं, तो उनमें से कुछ भी आप खरीद सकते हैं आपकी मनपसंद का। लेकिन अगर वो हम किट खरीदेंगे तभी हम इस ऐप को आगे रन कर पाएंगे, और उस किट खरीदने से भी हमें वहां पे बिजनेस पॉइंट और पीआई यानी कि रीपर्चेज पॉइंट जो है हंड्रेड वो हमें मिलते हैं अगर हम एक वहां पे दो हजार रुपए मूल्य की एक रीपर्चेज जो किट है उसको हम परचेज करते हैं।
अगर या अब मैं दोबारा से इसको सिंपल लैंग्वेज में आपको बताना चाहूँगा ताकि हर कोई इसको समझ सके। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको इस ऐप को चलाने के लिए बेसिकली क्या है, दो हजार रुपए मूल्य की जो कीवा रीपर्चेज किट है वो आपको खरीदनी पड़ेगी। लेकिन जिसने पहले से खरीदी हुई है उन्हें दोबारा खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मान लीजिए अगर आपने पहले से कीवा की रीपर्चेज किट जो है उसको खरीदा हुआ है तो आपको वो दोबारा खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब आप अपनी आईडी भरेंगे तो वो ऑटोमेटिकली अपने आप ऑन हो जाएगा। लेकिन अगर आपने कीवा रीपर्चेज किट नहीं खरीदी हुई है, जब आप अपनी आईडी भर के लॉग इन करेंगे तो आपको सामने आ जाएगा कि आपको पहले ये जो किट है वो खरीदनी पड़ेगी। इसको हम प्रैक्टिकली करके देखेंगे, राइट। अब अगर हम हमारी वेबसाइट पे ऐप के जैसे जो विभिन्न पोर्टल्स होते हैं, तरह तरह के जो पोर्टल्स होते हैं, अगर हम उनको देखते हैं, राइट, तो खरीदे जो भी हम कुछ भी खरीदारी कर रहे हैं, मान लीजिए हेडफोन खरीदा, कुछ भी खरीदा, तो कुछ भी खरीदारी करने पे एक से लेके पंद्रह परसेंट तक का जो बीपी है या सेल्फ पीआई है, आप उसको वहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। बिल्कुल सिंपल सी चीज है। अगर आपने कुछ भी वहाँ पे परचेज किया है तो वहाँ पे आप एक से लेकर पंद्रह परसेंट तक बीपी और सेल्फ पीआई को प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम मान के चलते हैं कि आपने मान लीजिए दस हजार रुपए का कुछ भी सामान खरीदा आपने, तो इस पे मान लीजिए कि दस परसेंट का जो कमीशन है वो लागू है और आपके उस दस हजार के खरीदारी के ऊपर एक हजार पॉइंट आपको मिलते हैं। ये चीज हमें यहाँ पे समझ आ गई, यानी कि दस हजार रुपए का दस परसेंट हमें एक हजार पॉइंट हमें वहाँ पे मिले। तो वो जो एक हजार पॉइंट्स हैं उनमें से 750 पॉइंट, लगभग 75% जो है वो बीपी के रूप में आपके अकाउंट में आ जाएँगे, राइट। और बाकी के जो 250 हैं वो आपके परचेज इंसेंटिव यानी कि एक तरीके से कैश के तौर पे आपके अकाउंट में आ जाएँगे और ये क्लोजिंग हर महीने की जाएगी। इसकी जो क्लोजिंग है वो हर महीने की जाएगी, राइट। लेकिन अभी इसके आगे एक और चीज है जिसे हमें समझने की जरूरत है, इसको ध्यान से समझेंगे हम। देखिए, जो भी आप खरीदारी कर रहे हैं इस ऐप के द्वारा, तो उसमें जो भी आपकी जो उस परचेज प्रोडक्ट के ऊपर एक से लेकर पंद्रह परसेंट तक हमें जो बीपी है और साथ में हमें वहाँ पे जो परचेज इंसेंटिव है वो हमें वहाँ पे मिल रहा है, ये चीज हम सबको समझ में आ चुकी है। और उत्पाद के ऑर्डर डिस्पैच और उत्पाद की ज़िम्मेदारी, अब इसकी जो भूमिका है, गुणवत्ता की भूमिका है, उसमें कीवा की क्या भूमिका है वो हम जानने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आपने अमेज़न से, फ्लिपकार्ट से या डोमिनो से कुछ भी आपने मंगवाया है, राइट। तो इस चीज में हम आपको एक चीज क्लियर कर देना चाहते हैं यहाँ पे कि ये सभी जैसे कि थर्ड पार्टी जो ई-कॉमर्स पोर्टल्स होते हैं, यहाँ पे अगर आप कुछ भी खरीदारी कर रहे होते हैं तो आपने कीवा ऐप के जरिए आगे ऐप को ओपन किया है तो उसका जो भी आगे ट्रैक होगा, मैं सिंपल भाषा में आपको समझाना चाहता हूँ, जो भी आपका ट्रैक होगा वो वही पार्टी देखेगी, वही मान लीजिए आपने अमेज़न से शॉपिंग की तो आप वहाँ पे वो जो सारी आपका ऑर्डर डिटेल है, जो शिपिंग है, जो कुछ भी है, अगर आप उसको प्रोडक्ट को वापस करना चाहते हैं, राइट, रिटर्न करना चाहते हैं, तो वो जो सारी चीजें हैं वहाँ पे आपको वो जो अमेज़न है वो ही देखेगा। फ्लिपकार्ट से किया है तो फ्लिपकार्ट ही देखेगा वहाँ पे, उसमें keva का वहाँ पे कोई रोल नहीं है, राइट। और ये सभी चीजें अभी तभी आपको बताई गई हैं ताकि आप आसानी से इस चीजों को लोगों को बता सकें, राइट। और इनमें से keva industries किसी भी तरीके से जिम्मेदार नहीं होगा। keva industries की जो वेबसाइट है सिर्फ एक मार्केटिंग के संबंधित वेबसाइट है, इस चीज को वहाँ पे कर लीजिएगा, राइट। और इसके प्लेटफॉर्म पे, ई-कॉमर्स प्लेटफॉर्म से अगर कोई भी खरीदारी कर रहे हैं, उसको अगर कुछ भी नुकसान हो रहा है तो उसके लिए कंपनी जिम्मेदार नहीं है, क्योंकि वहाँ से आपने जो शॉपिंग की है वो आपने वहाँ से अमेज़न से की है, फ्लिपकार्ट से की है या किसी और पोर्टल से की है, तो वो आगे का जो ट्रैक है वो आपको उसी कंपनी के जरिए आपको वहाँ से देखना पड़ेगा, उनके साथ ही आपको वहाँ पे डील करना पड़ेगा, राइट। लेकिन keva आपको यहाँ पे एक अलग जो एक एक्स्ट्रा आपको जो इनकम सोर्स दे रहा है उसके लिए keva Deals ने ये जो ऐप है वो आपके लिए लॉन्च किया है। अब डिस्ट्रीब्यूटर को खरीदारी के ऊपर जो बीपी और सेल्फ परचेज, जो सेल्फ पीआई है, परचेज इंसेंटिव है, वो कब मिलेगा, इसके बारे में देख लेते हैं। सिंपल सी चीज है, 45 से लेकर 60 दिनों तक, यानी कि 2 महीने के अंदर अंदर आपको जो बिजनेस पॉइंट है 75% और जो परचेज इंसेंटिव है 25%, उसका भुगतान आपको 2 महीने के अंदर अंदर हो जाएगा। अब ये नहीं है क्योंकि मंथली क्लोजिंग अलग होगी वो जो चल रहा है, लेकिन जो बिजनेस पॉइंट आपके अकाउंट में जुड़ेंगे वो 2 महीने का समय लेंगे। किस लिए समय लेंगे? हो सकता है आपने कुछ प्रोडक्ट खरीदा अमेज़न से, फ्लिपकार्ट से या और कहीं से भी शॉपिंग पोर्टल से, मान लीजिए आपने उस प्रोडक्ट को रिटर्न कर दिया, वो ब्रेकेज में हो गया, आपको पसंद नहीं आया, आपने उस प्रोडक्ट को रिटर्न कर दिया, तो जब तक हमें वो जो साइट है वो keva को एक एश्योरेंस नहीं देगी कि ये जो सामान है ये अब बिक चुका है, अब कस्टमर ने इसको परचेज कर लिया है, इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, उनकी जो डील है वो आपके साथ क्लोज हो चुकी है, तब keva आपके अकाउंट में उसके जो बीपी है और जो पीआई है वो आपके अकाउंट में डालना शुरू कर देगा। तो ये चीज आसानी से हमें क्लियर होगी कि ये चीज हमें कब मिल सकती है, कि ये 2 महीने के अंदर अंदर, इसीलिए ये जो समय है वो लिया जा रहा है। क्योंकि लास्ट टाइम ये क्वेश्चन भी आ रहा था सर कि कितने समय में ये हमारे अकाउंट में जो बीपी है और पीआई है वो आने शुरू हो जाएँगे।
अब खरीद के ऊपर बीपी और सेल्फ पीआई, जैसे कि हमने बात की थी कि थर्ड पार्टी ई-कॉमर्स जैसे वेबसाइट है, तो अगर कोई भी ऑर्डर 24 से 48 घंटे के भीतर माय ऑर्डर्स में जो है विकल्प पे जो डैशबोर्ड आपको दिखाई देगा वहाँ पे आपको दिखाई देना शुरू हो जाएगा, राइट। ऑर्डर का जो स्टेटस है शुरुआत में वो पेंडिंग ही दिखाएगा, तो आपने वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है कि सर ये मेरा अभी पेंडिंग दिखा रहा है। प्री रिटर्न पॉलिसी और ई-कॉमर्स पोर्टल के जो और बहुत सारे जो मापदंड होते हैं जिनके अनुसार ऑर्डर किया जाता है, ऑर्डर के स्टेटस को वेरीफाइड होने में करीब 45 से 60 दिनों का समय लगता है, जो मैं आपको वहाँ पे बता चुका हूँ। ये चीजें मैं आपको ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ। अगर आपका ऑर्डर आप कैंसिल कर देते हैं, रद्द कर देते हैं, आप नहीं करते हैं, रिटर्न कर देते हैं, तो वो इनवैलिड हो जाएगा, उसका बीपी और पीआई हमें नहीं मिलेगा, क्योंकि हम वो प्रोडक्ट जो है वो रिटर्न कर चुके हैं उनको, राइट। और जब वो कंपनी हमें keva industries को जब वो वेरीफाइड का स्टेटस भेज देगी कि वो वेरीफाई कर देगी कि ये अब जो प्रोडक्ट है वो वेरीफाई हो चुका है, कस्टमर के पास पहुँच चुका है, अब इसकी जो डील है वो क्लोज हो चुकी है, तब keva industries आपके अकाउंट में इन सबको आगे ट्रांसफर करना शुरू कर देगी, जो भी बीपी और पीआई होगा, राइट। अब इस ऐप को चलाने के लिए मैं दोबारा से बताना चाहूँगा आपको, दोबारा से ये स्लाइड यहाँ पे हमने इसीलिए लगाई है। इस ऐप को चलाने के लिए आपको दो हजार रुपए मूल्य की जो keva रीपर्चेज किट है वो आपको खरीदनी पड़ेगी, लेकिन जिसने पहले से keva रीपर्चेज किट परचेज की हुई है, खरीदी हुई है, उन्हें दोबारा से ये रीपर्चेज किट जो है वो खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आगे चलते हैं, बीपी और सेल्फ पीआई को कैसे गिना जाता है? बिल्कुल सिंपल है, इनकी जो गिनती होती है, देखिए इसमें परसेंटेजेस की वहाँ पे भूमिका होती है कि जो भी ई-कॉमर्स जो पोर्टल होते हैं, राइट, तो उसमें जो वेबसाइट पर जो बीपी और सेल्फ पीआई है उसका जो स्ट्रक्चर दिया गया है वहाँ पे ध्यान दें कि जो भी परसेंटेज है उसमें वहाँ पे बदलाव हो सकता है, क्योंकि ये पूरी तरीके से थर्ड पार्टी के नवीनतम वितरण स्ट्रक्चर पर निर्भर करता है कि वो किस तरीके का स्ट्रक्चर वहाँ पे लेके आ रहे हैं। वो आगे परसेंटेजेस ऊपर ज्यादा कर रहे हैं, जो प्राइस है उसको ऊपर नीचे कर रहे हैं, तो उसी तरीके से जो बीपी और पीआई है वो उनकी जो परसेंटेजेस है वो भी ऊपर नीचे हो सकती है, जो तो ये पूरे तरीके से वहाँ पे थर्ड पार्टी के ऊपर वहाँ पे डिपेंड करता है। इस चीज का आपने ध्यान रखना है। अब शुरुआत कैसे करनी है, अब यहाँ से हम इसको प्रैक्टिकली भी करके देखेंगे, लेकिन पहले एक बार इसको देख लेते हैं, तो आपने ध्यान रखना है कि क्या-क्या चीजें हैं। अब दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था कि जैसे ही आप keva Deals डॉट कॉम खोलते हैं, डब्ल्यू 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 डॉट आप ओपन कर लीजिए, W W W dot Kiva deals dot com जब आप ओपन करेंगे लॉगिन करने के बाद अपनी आईडी डालने के बाद, जब आप अपनी आईडी डालेंगे, राइट, वो भी आपको मैं बता दूँगा साइड पे कि कहाँ पे आपने आईडी डालनी है। आपने बस इस स्लाइड का ध्यान रखना है कि अगर आपने दो हजार रुपए वाली किट परचेज नहीं की हुई है तो आपको इस तरीके की जो स्लाइड है वो दिखाई देनी शुरू हो जाएगी। Buy repurchase kit worth rupees two thousand, ये आपके सामने आना शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें ये जो किट है वो परचेज करनी पड़ेगी। यही चीज आपने अपनी टीम को भी सिखानी है, क्योंकि हमें बार-बार यही चीज, बार-बार क्वेश्चन हमें यही आ रहा है कि सर हमें पहले ये पेज वहाँ पे आ रहा है, तो अगर हमें ही नहीं पता हम अपनी टीम को भी वो चीज जो है वहाँ पे नहीं सिखा सकते हैं। तो अपनी टीम को इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि सबसे पहले आपके पास ये चीज आएगी अगर हमने दो हजार रुपए की जो किट है वो परचेज नहीं की हुई है, राइट। अब आगे चलते हैं। तो उसके बाद इस तरीके के जो स्ट्रक्चर्स हैं वो हमें आनी शुरू हो जाएगी। ये मैं आपको प्रैक्टिकली करके बताऊँगा वहाँ पे, इस पे हमने ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है कि ये चीज कैसे थी। तो कुछ लोग बार-बार पूछ रहे थे, इस चीज को हम प्रैक्टिकली करेंगे कि किस तरीके से आप यहाँ पे कर सकते हैं। जो स्टोर्स होते हैं, फ्लिपकार्ट होता है, डोमिनोज होता है, मिंत्रा होता है, वन एम जी होता है, आपका अमेजॉन होता है, कुछ भी होता है वहाँ पे। तो ये सारी चीज कैसे आएँगी तो वो हम वहाँ पे आपको करके दिखाएँगे। डील को हमें यहाँ पे एक्टिवेट करना होगा, आइए उसको देखेंगे यहाँ पे, राइट। तो कैटेगरी वाइज भी आप वहाँ पे चूज कर सकते हैं। फूड लेना चाहते हैं, ग्रोसरी लेना चाहते हैं, हेल्थ बेनिफिट्स, बच्चों के जो है बेबी वगैरह, फार्मेसी वगैरह हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान लेना चाहते हैं, home furniture, fashion apparel, sports fitness, कुछ भी लेना चाहते हैं तो आप कैटेगरी वाइज भी वहाँ पे उसको वहाँ पे चूज कर सकते हैं। ज्यादा कंफ्यूज नहीं होंगे, प्रैक्टिकली करेंगे। मोबाइल में अपना साथ में एक एक सेपरेट मोबाइल अपना साथ में लेके रखेगा, क्योंकि हम इसको प्रैक्टिकली करके देखेंगे, राइट। आप बाकी ऊपर ये जो श्रेणियाँ दी गई हैं, ये जो ऊपर बताया गया कैटेगरीज आपको दी गई हैं, यहाँ से भी आप इसको चूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो साइट वगैरह है वो ओपन हो जाता है। प्रैक्टिकली करने में हमें थोड़ा सा ज्यादा समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों अब वो समय आ चुका है कि आज हम अपना एक जो न्यू प्रोडक्ट है उसको लॉन्च करने जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या है वो हमारा न्यू प्रोडक्ट, क्योंकि बहुत ही खास प्रोडक्ट keva आज लॉन्च करने जा रही है आप सभी की उपस्थिति में। और कोशिश कीजिए ये सभी हम अपनी टीम को भी जरूर बताएँगे कि आज के हमारे जो न्यू प्रोडक्ट की लॉन्चिंग है वो कौन सी है। बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है, इस प्रोडक्ट की डिमांड बहुत ज्यादा थी, बहुत ज्यादा आ रही थी, तो keva आपके लिए वो भी लेके आया है, लेकिन एक नए तरीके के साथ। तो ladies and gentleman, now Keva is launching our new product that is introducing Neem Herbal Natural Incense Sticks.
यानी कि जिसे हम अगरबत्ती बोलते हैं, keva आज हमारा नीम हर्बल नेचुरल इंसेंस स्टिक्स जो है उसको लेके आ रहा है एक अच्छे वातावरण के लिए। आपका जो एटमॉस्फेयर है, जो वातावरण है, उसको शुद्ध करने के लिए keva ने आज आपके सामने नीम हर्बल यानी कि एक नेचुरल तरीके से जो बनाई गई इंसेंस स्टिक्स जो है वो आपके लिए लॉन्च की है। और इसकी जो कीमत है मात्र पच्चीस रुपए इसकी जो कीमत है वो हमें यहाँ पे दी गई है, यानी कि पच्चीस रुपए में हम buy one get one free, यानी कि हमें दो मिल रहे हैं। पच्चीस रुपए में हमें यहाँ पे दो मिल रहे हैं और इसमें पंद्रह स्टिक्स होती हैं, इसमें एक इसमें पंद्रह स्टिक्स होती हैं। तो आप खुद सोचिए कि इसके जरिए भी हम यहाँ पे जो बिजनेस है वो आसानी से कर सकते हैं, पॉल्यूशन फ्री और रेट बिल्कुल वाजिब है दोस्तों। अपनी टीम के साथ बात करके इसके ऊपर भी आप जो ऑर्डर्स हैं वो अपने अपने ऑर्डर्स डेफिनेटली ले सकते हैं। कल शिवरात्रि है तो डेफिनेटली इसके ऊपर काम कीजिए और साथ में महाशिवरात्रि को भी आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं मैं देना चाहूंगा। तो दोस्तों अब आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं कि प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली हम किस तरीके से इसके ऊपर काम कर सकते हैं। आइए उसको एक बार जानने की कोशिश करते हैं। तो अपना अपना जो मोबाइल फोन है वो प्लीज साथ में रखिएगा, एक एक मोबाइल फोन अपना साथ में रखिएगा कि किस तरीके से हम यहाँ पे कर सकते हैं जी। तो दोस्तों ये सबको दिखाई दे रहा है, एक बार मुझे चैट बॉक्स में बता दीजिए, क्या आप सबको ये दिखाई दे रहा है? ओके, थैंक यू। तो दोस्तों यहां पे आपने डालना है W W W dot Keva deals dot com. सबसे पहले आपने ये डालना है यहां पे W W W dot Keva deals dot com. जब आप इसको यहां पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको यहां पे दिखाई देना शुरू हो जाएगा, राइट। और दोस्तों अब आपको यहां पे सबसे ऊपर इधर आपके जो राइट साइड पे है, राइट साइड पे आपको यहाँ पे लॉगिन दिखाई दे रहा है। प्लीज एक बार मुझे चैट बॉक्स में बताते रहिए ताकि मुझे लगे कि हाँ आप सबको साथ में समझ भी आ रहा है। अपने अपने चैट बॉक्स में बताते रहिए। यहां पे आपको दिखाई दे रहा है लॉगिन, ओके। तो यहां पे अब आपने अपनी, जब आप इसको ओपन करेंगे तो इस तरीके से आपको यहां पे दिखाई देगा लॉगिन रजिस्टर, राइट। तो यहां पे आपने अपनी जो आईडी है उसको डालना है और जो पासवर्ड है आपने उसको यहां पे डालना है और इसको करना है I confirm that I have read and understood the terms of use and privacy policy. तो यहां पे आपने जब इसको क्लिक करके फिर आपने यहां पे लॉगिन को प्रेस कर देना है और ये जो आपकी ऐप है वो इस तरीके से खुल जाएगी।
क्या सबकी ये जो ऐप है वो खुल चुकी है आसानी से? इसी तरीके से खुली है सबकी ऐप? प्लीज़ एक बार चैट बॉक्स में बता दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से कीजिए, टाइम लीजिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से कीजिए, लेकिन सबने करना है, हर किसी ने करना है। अब ये आई थिंक सबका इस तरीके से जो पेज है वो खुल चुका होगा, राइट? सबने अपना अपना पेज जो है वो आसानी से डाल लिया है, यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। Okay, thank you, thank you, thank you. तो दोस्तों अब आपने यहाँ पे जहाँ जब आप इसके नीचे जाएँगे, जब आप इसको नीचे करेंगे तो यहाँ पे आपको ये दिखाई देगा, अमेज़न दिखाई दे रहा है, फ्लिपकार्ट दिखाई दे रहा है, डोमिनोज दिखाई दे रहा है, वन एम जी दिखाई दे रहा है अगर दवाई मंगवाना चाहते हैं, पिज्जा हट दिखाई दे रहा है, जॉकी दिखाई दे रहा है, मिंत्रा दिखाई दे रहा है। तो मान लीजिए कि मैं यहाँ पे की, फ्लिपकार्ट से मैं यहाँ पे शॉपिंग करना चाहता हूँ, कुछ भी मैं यहाँ पे शॉपिंग करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पे फ्लिपकार्ट पे क्लिक किया और अब मैं यहाँ पे व्यू डील के ऊपर यहाँ पे क्लिक करूँगा फ्लिपकार्ट के ऊपर, तो मुझे इस तरीके का दिखाई देगा, नो कोड रिक्वायर्ड, यानी कि यहाँ पे मैंने जो दो हजार रुपए की जो किट है वो मैंने यहाँ पे परचेज की हुई है। बिल्कुल सिंपल सी बात है। लेकिन अगर मैंने दो हजार रुपए की किट परचेज नहीं की है तो आपको पता है कि आपको वहाँ पे क्या दिखाई दे रहा होगा, राइट? तो आपको पता है कि वहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा होगा। अगर दो हजार रुपए की किट परचेज की हुई है तो आपको यहाँ पे ये सारी चीजें दिखाई दे रही होंगी, no code required, go to the store. आप मुझे कमेंट करके बताइए आपको वहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, कि आपको दो हजार रुपए की रीपर्चेज किट दिखाई दे रही है? जी मुझे कमेंट करके बताइए, मुझे आपके कमेंट का इंतजार है कि आपको वहाँ पे इस तरीके का दिखाई दे रहा है। आराम से टाइम लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई जल्दबाजी नहीं है। ओके, यस, बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो दोस्तों अब आपने यहाँ पे क्या करना है, अब आपने यहाँ पे गो टू द स्टोर पे चलना है और यहाँ पे अब आपको जी, तो अब यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपका ये जो फ्लिपकार्ट की जो ऐप है वो आपकी यहाँ पे खुल चुकी है, राइट। यहाँ पे यानी कि मुझे फ्लिपकार्ट के जितने भी प्रोडक्ट हैं, अगर मैं फ्लिपकार्ट की ऐप खोलूँगा तो वो मुझे इसी तरीके की दिखाई देगी। यहाँ पे मेरी जो फ्लिपकार्ट की ऐप है वो यहाँ पे खुल चुकी है। अब यहाँ पे अगर आपने कुछ भी परचेज करना है, कपड़े परचेज करने हैं, अगर आपने जीन्स वगैरह परचेज करनी है, शूज परचेज करने हैं, घड़ी परचेज करनी है, कुछ भी अगर आपने मोबाइल परचेज करना है, अब मान लीजिए यहाँ पे मैं मोबाइल परचेज करना चाहता हूं फॉर एग्जाम्पल, तो मैंने इसके ऊपर क्लिक किया यहाँ पे, तो मेरे को यहाँ पे मोबाइल के बारे में आ जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे जो मोबाइल है वो परचेज करना चाहता हूं, तो मेरे को यहाँ पे जो चीजें दिखाई दे रही हैं यहाँ पे, राइट। अगर अब मैंने यहाँ पे जैसे आप वहां पे शॉपिंग करते हैं, अब यहाँ पे आपने वैसे ही शॉपिंग करनी है, ज्यादा हमने यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे वहां पे शॉपिंग कर रहे हैं वैसे ही हमने यहाँ पे शॉपिंग करनी है। यहाँ पे जाके आपने बाय now के ऊपर क्लिक करना है, राइट। और आगे जो भी आपका पेज होगा ओपन हो जाएगा कि आगे आपने जैसे पेमेंट करनी होती है, यहाँ पे आप लॉग इन कर सकते हैं, ईमेल, मोबाइल नंबर, जो भी आपकी चीजें हैं वो डाल के यहाँ पे आपने परचेज कर लेना है। आपकी डील फाइनल हो जाएगी और 45 से 60 दिनों के अंदर अंदर जो बीपी है और जो पीआई है वो आपके अकाउंट में वहां पे क्रेडिट हो जाएंगे। तो दोस्तों ये क्या सबको समझ में आ चुका है? तो प्लीज एक बार मुझे चैट बॉक्स में बता दीजिए कि आप सबको यहाँ पे समझ में आ चुका है। अगर आप सबको समझ में आ चुका है तो प्लीज एक बार मुझे नीचे चैट बॉक्स में बता दीजिए। तो प्लीज एक बार मुझे चैट बॉक्स में बता दीजिए। Okay okay, thank you, thank you, thank you so much, thank you so much. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों, अब यहाँ पे एक चीज है, अगर आप फ्लिपकार्ट बाकी ऐप्स करते हैं तो उसके लिए यही प्रोसेस रहेगा, लेकिन अगर आप यहाँ पे अमेजॉन यूज कर रहे हैं तो अमेजॉन का जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, ज्यादा डिफरेंट नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पे आपने अमेजॉन के ऊपर क्लिक किया, व्यू डील के ऊपर आपने क्लिक किया, यहाँ पे नो कोड रिक्वायर्ड ये वाला चीज हमारा यहाँ पे आता है, गो टू द स्टोर हम यहाँ पे करते हैं, राइट। तो यहाँ पे क्या है, ये हमारी अमेजॉन की ऐप खुल जाएगी। यहाँ पे सबको क्लियर है, अमेजॉन की ऐप खुलती है, हम यहाँ पे कुछ भी शॉपिंग करते हैं, कुछ बेडशीट खरीदते हैं, कुछ भी शॉपिंग करते हैं, बल्ब, लाइट, एसी, कुछ भी अगर हम यहाँ पे खरीदते हैं, खरीदारी सेम वैसे ही रहेगी जैसे आपने करनी है। लेकिन जैसे ही आप यहाँ पे डील क्लोज करते हैं, खरीदारी करते हैं, तो उसके बाद वापस आपने यहाँ पे मेन पेज के ऊपर आना है।
और यहाँ पे आपने एक चीज का ध्यान रखना है कि मेन पेज के ऊपर आकर ये जो माय अकाउंट ऊपर दिया गया है, जहाँ पे हमने लॉग इन किया था, माय अकाउंट दिया गया है, यहाँ पे आपने क्लिक करना है तो आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पे अमेज़न ऑर्डर दिखाई देगा। ये सिर्फ अमेज़न के लिए है। अगर आप अमेज़न के ऊपर शॉपिंग कर रहे हैं तो अमेज़न ऑर्डर्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद जो भी आपने शॉपिंग की है उसको आपने यहाँ पे अपलोड करना है, अपलोड अमेज़न ऑर्डर्स। मान लीजिए आपने यहाँ पे कुछ भी किया है, अमेज़न इंडिया, जो आपका ऑर्डर नंबर है, जो आपने वहाँ पे ऑर्डर डाला, जो आपने परचेज किया है, उसका एक ऑर्डर नंबर होता है, वो ऑर्डर नंबर आपने यहाँ पे लिखना है। ऑर्डर डेट आपने यहाँ पे लिखनी है, उस इनवॉइस में आपके यहाँ पे होगा कितने रुपए का ऑर्डर है, ऑर्डर अमाउंट लिखना है और कौन सा प्रोडक्ट है और उसकी जो इनवॉइस की कॉपी है जो आपके मोबाइल में पड़ी होगी, जो भी उसकी फोटो होगी, उसकी कॉपी आपने यहाँ पे चूज फाइल में यहाँ पे आपने इसमें ऐड कर देनी है और उसके बाद आपने इसको क्लोज कर देना है, सबमिट कर देना है। तो दोस्तों ये आपका अमेज़न का जो ऑर्डर है ये भी आपका यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। बाकी किसी चीज के लिए आपको ये नहीं करना पड़ेगा, ये सिर्फ अमेज़न के लिए आपको यहाँ पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों खुद देखिए कि किस तरीके से keva Deals के जरिए अगर हम कुछ भी शॉपिंग करते हैं तो उसका बेनिफिट्स हम सबको मिल सकता है, हम सभी उसका जो बेनिफिट है वो ले सकते हैं। और दोस्तों मेरे ख्याल से इससे आसान चीज और कोई नहीं हो सकती है। तो देखिए कंफ्यूज नहीं होना है कि क्या चीज आ रही है, इसको चीज को बार बार कीजिए, प्रैक्टिकली कीजिए इसको। मैं वही चीज आपको बोल रहा हूं, प्रैक्टिकली कीजिए कि इसमें आपको कुछ और कंफ्यूजन क्या आ रही है, क्योंकि जो मेन कंफ्यूजन है वो मैंने आपको बता दी है कि अगर हम दो हजार रुपए की जो किट है वो परचेज नहीं करते हैं तो ये जो अमेज़न फ्लिपकार्ट है ये साइट्स वहां पे नहीं खुलेंगी। लेकिन अगर आपने दो हजार रुपए की किट जो है वो परचेज की हुई है, जैसे बहुत सारे लोगों ने इसको परचेज किया हुआ है, राइट, तो आप वहां पे इसको ओपन कर सकते हैं और कुछ भी खरीदारी करने पर आपको और आपकी टीम को वहां पे जो बेनिफिट्स हैं वो मिलने शुरू हो सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आज का जो सेशन है आपको बहुत ही इंफॉर्मेटिव लगा होगा कि किस तरीके से हम अपनी टीम के साथ इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। देखिए सिंपल सी चीज है, मैंने ये काम सीखा है, तीन सौ, साढ़े तीन सौ लोगों ने आज इसको सीखा है, इस ऐप को, राइट। मे बी अभी जो दस पंद्रह लोगों को मे बी अगर कंफ्यूजन होगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपनी टीम से बात कीजिए, सीनियर से बात कीजिए, या हमारे साथ जो हमारी टीम है, सी एस क्यू टीम, टीम है यहाँ पे लुधियाना हेड ऑफिस में, उनसे बात कीजिए। हम सभी यहाँ पे आपकी सर्विस के लिए ही बैठे हैं, राइट। तो प्लीज इसके ऊपर काम कीजिए और कोशिश कीजिए कि जितने भी मेरी टीम है, अगर मेरी टीम में बीस लोग हैं, पचास लोग हैं, सौ लोग हैं, तो मैं उन सबको सिखाऊं।
अब ये जो चीज है, ये जो सेशन है फेसबुक के ऊपर लाइव चल रहा है, राइट। अभी इस सेशन को जो लाइव चल रहा है, इसमें जो लिंक है आपको यहाँ पे दिया गया है फेसबुक का, इस लिंक को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए। अगर आप बिजनेस देखना चाहते हैं ना, बिजनेस ग्रो करना चाहते हैं ना, तो कुछ नहीं करना है, घर बैठे बैठे आपने सिर्फ वीडियो लिंक को शेयर करना है। आप खुद देखेंगे कि किस तरीके से आपका जो बिजनेस है वो घर बैठे बैठे भी ग्रो हो सकता है। This is the power of technology, this is the power of technology. अगर आप इस चीज को यूज करते हैं, प्लानिंग करके यूज करते हैं। अब आप लोग 313 लोग अगर यहाँ पे मौजूद हैं तो 313 लोगों के पास व्हाट्सएप सबके पास है और हर एक के पास वहां पे जो ग्रुप है वो वहां पे बना हुआ है। तो खुद सोचिए, अभी एक झटके में हम यहाँ पे कम से कम 5 लाख से 10 लाख लोगों तक आसानी से इस keva डील ऐप को आसानी से पहुंचा सकते हैं। क्या कोई इसमें बहुत बड़ी चीज है? नहीं, आसानी से किया जा सकता है। दोस्तों, जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप हैं, जितने भी आपके कॉन्टैक्ट्स हैं, सबको इस ऐप के बारे में शेयर कीजिए कि भाई कुछ भी शॉपिंग कर रहे हैं, हमारी ऐप से शॉपिंग कीजिए, आपको वहां पे बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों, मुझे लगता है कि आपको आज का जो सेशन है वो बहुत ही आसानी से समझ में आ चुका होगा, लेकिन अगर कोई भी दिक्कत है तो हमारी टीम आपके लिए रेडी है। आप अपने लीडर से बात कीजिए, वो इन सभी चीजों को जानते हैं। हमारी टीम आपके लिए रेडी है, हम आपके लिए रेडी हैं, लेकिन उसके साथ में आपको भी हमारे साथ कदम से कदम मिला के चलना होगा। तो thank you so much ladies and gentleman, और मैं आशा करता हूं कि जो हमारा नेक्स्ट सेशन होगा वो भी इसी तरीके से इंफॉर्मेटिव होगा, लेकिन कोशिश कीजिए कि ज्यादा से ज्यादा अपनी टीम को ला सकें। अब अगर हमारे साथ यहाँ पे और लोग जुड़े हुए होते तो मे बी यहाँ पे हमारा जो सेशन है और बहुत सारे लोग भी सीख सकते थे उससे, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसी तरीके से हमारा जो सेशन है वो चलते रहेंगे। जल्द ही मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नई चीजों के साथ, नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.